नमस्कार, मैं हूं राहुल आर्य और हरियाणा लोकसभा चुनाव की बड़ी अपडेट के साथ, लेटेस्ट अपडेट के साथ फिर आप सब लोगों के सामने हाजिर हूं। और जो बड़ी अपडेट है, जो बड़ा जो लेटेस्ट अपडेट है वो Sattabazar को लेकर है। और Sattabazar जो है वो हरियाणा में किस पार्टी को अब जो आज के हालात हैं उसमें किस पार्टी को कितनी सीटें दे रहा है उसी की चर्चा करेंगे। पिछली दफ़ा भी हमने आप लोगों के सामने जो Sattabazar की प्रेडिक्शन थी, जो Sattabazar की असेसमेंट और Sattabazar के जो फिगर थे वो साझा किए थे, मगर जो पिछली दफ़ा थी उससे कहीं ना कहीं अब की बार बड़ा उलटफेर है। और ये जो उलटफेर है ये कहीं ना कहीं भाजपा के लिए गंभीर समस्या खड़ी कर रहा है और कांग्रेस है उसके लिए ये खुशखबरी है, कांग्रेस के लिए ये जो है बड़ी राहत की खबर है, बड़ी राहत की बात है। और जिस तरीके से चुनाव नज़दीक आ रहा है उस तरीके से चाहे कांग्रेस के जो प्रत्याशी हैं वो भले आज तक अनाउंस ना हुए हों, और हो सकता है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं उस वक्त कांग्रेस के जो कैंडिडेट हैं वो अनाउंस नहीं हुए हैं, मगर जब तक आप इस वीडियो को देखें तो हो सकता है कि कांग्रेस के कैंडिडेट अनाउंस हो जाएँ या कल या परसों में कांग्रेस के कैंडिडेट अनाउंस हो जाए। मगर जो कांग्रेस के कैंडिडेट हैं वो बेशक ना अनाउंस हुए हों, मगर उसके बाद भी जो कांग्रेस का ग्राफ है, जैसे चुनाव नज़दीक आ रहा है, कांग्रेस का जो ग्राफ है वो अप जा रहा है, ऊपर जा रहा है, और जो भाजपा का जो ग्राफ है वो डाउन आ रहा है, नीचे आ रहा है। मैं सब, मैं जो Sattabazar है उसके आंकड़ों की बात करूं, उसकी प्रेडिक्शन की बात करूं, उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो लोग नेशनल मीडिया को लेकर अपनी परसेप्शन क्रिएट कर लेते हैं, नेशनल मीडिया के जो सर्वे होते हैं, नेशनल मीडिया के जो एग्जिट पोल होते हैं या जो ओपिनियन पोल होते हैं, उनको लेकर जो अपनी असेसमेंट या धारणा बना लेते हैं, उन लोगों को मैं कहना चाहूँगा कि नेशनल मीडिया पे जो डिबेट होती है उसको छोड़ दीजिए। कुछ डिबेट्स के अंदर या कुछ लोग ऐसे बैठे होते हैं जिनको जानकारी जो होती है वो नील बटा सन्नाटा होती है, और उनके बारे में एक बड़ी अच्छी सी लाइन है कि पोस्ती पी के पोस्त नौ दिन चले ढाई कोस। जिनको किसी लोकसभा क्षेत्र के प्रत्याशियों के नाम तक नहीं पता, लोकसभा क्षेत्र के बड़े चेहरों के नाम तक नहीं पता, उनको उनके बारे में कोई जानकारी नहीं होती, वो उस लोकसभा क्षेत्र के बारे में अपनी भविष्यवाणी कर देते हैं कि ये, ये आदमी जीतेगा और ये हारेगा। इन लोगों के बारे में ये लोग हो सकता है कि पेड हो, हो सकता है कि किस मंशा के साथ इनको बिठाया जाता है और किस मंशा को लेकर के, किस पूर्वाग्रह को लेकर के ये लोग वहां पर बैठते हैं। ये मैं आपको एक 30 सेकंड की वीडियो, तीन सेक, 30 सेकंड की क्लिप मैं आप लोगों को सुना रहा हूं, दिखा रहा हूं, उसको देखकर आप भी समझ जाएंगे कि आखिर जो नेशनल मीडिया में बैठ के जो विश्लेषण करते हैं, जो एनालाइज करते हैं चुनाव को लेकर, वो कुछ लोग उनमें से उनकी जो जानकारी होती है वो कितनी शून्य होती है, कितनी उनकी जो जानकारी है वो कितनी जीरो होती है, वो आप लोग देखिए। सबसे पहले ये जो 30 सेकंड का क्लिप है वो आप सुन लीजिए।
नहीं, कहाँ ऐसा तो कुछ नहीं दिख रहा, क्योंकि अगर रोहतक का यही स्थिति होती, स्थिति होती तो रोहतक में पिछली बार हरदीप वो, हुड्डा हार क्यों गए थे, रणदीप हुड्डा हार गए थे, ऐसा, ऐसा क्यों हुआ था?
जो उनके बेटे थे, क्या मैं नाम मिस कर रहा हूँ अपने, देवेंद्र हुड्डा हार गए थे।
देवेंद्र हुड्डा।
तो ऐसा ऐसा हुआ, इससे दिखाई पड़ता है कि हरियाणा में कोई कांग्रेस फिर लौट रही हो, ये थोड़ा मुश्किल है।
तो ये वीडियो आप लोगों ने सुनी। इस वीडियो के अंदर जो इस चैनल पे जो एनालिस्ट बैठा हुआ है, जो पैनलिस्ट यहाँ पे बैठा हुआ है बतौर राजनीतिक विश्लेषक, वो ये कह रहे हैं कि जो रोहतक की सीट है उससे पिछली दफ़ा जो है हरदीप हुड्डा वो चुनाव हार गए थे। अब जब हम आंकड़ा देखते हैं उन्नीस सौ बावन से लेकर 2024 तक के चुनाव का या 2019 तक के चुनाव का, तो उसके अंदर हरदीप हुड्डा नाम का कोई आदमी नहीं है जिसने चुनाव लड़ा हो। उसके बाद वो कहते हैं कि नहीं, हरदीप हुड्डा नहीं, रणदीप हुड्डा। अब रणदीप हुड्डा नाम के भी किसी आदमी ने रोहतक लोकसभा से आज तक चुनाव नहीं लड़ा है। उसके बाद जो एंकर महोदय होते हैं वो उससे भी बड़े ज्ञानी होते हैं, वो उसको बता रहे हैं कि नहीं नहीं नहीं, हर रणदीप हुड्डा नहीं बल्कि देवेंद्र हुड्डा। अब ये देखिए कि ना तो एंकर को ये पता है कि जो रोहतक लोकसभा है उसका बड़ा चेहरा कौन है, या पिछली दफ़ा वहाँ से चुनाव किसने लड़ा था, या अब की बार कौन तैयारी कर रहा है, और ना जो राजनीतिक विश्लेषक है जिसको आपने सुना उनको ये पता है कि हरदीप हुड्डा है या रणदीप हुड्डा है या फिर देवेंद्र हुड्डा है, बल्कि जो दीपेंद्र हुड्डा है उनके बारे में वो बात कर रहे हैं। जिन लोगों को इतनी भी जानकारी नहीं है कि जो हार, जो पिछली दफ़ा जो प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे थे, जो हार गए थे, उनका नाम क्या है, और अब की बार जो तैयारी कर रहे हैं उनका नाम क्या है, और वो लोग नेशनल मीडिया पे बैठकर और वो लोग किसी लोकसभा क्षेत्र की हार और जीत डिसाइड कर देते हैं। और बहुत सारा तबका ऐसा होता है, बहुत सारे लोग जो प्रतिशत में हैं उनकी संख्या बहुत ज़्यादा होती है, वो नेशनल मीडिया के इन्हीं ओपिनियन पोल को लेकर, इन्हीं एग्जिट पोल को लेकर और इन्हीं सर्वे को लेकर अपनी परसेप्शन क्रिएट कर लेते हैं, अपनी धारणा बना लेते हैं और उसी हिसाब से वो अपना वोट कास्ट करते हैं। तो ऐसे जो लोग हैं जिनकी जानकारी ज़ीरो होती है, उन लोगों की जो बात होती है, उन लोगों की जो जो उनके आंकड़े होते हैं या जो लोग वो बताते हैं उसके बारे में थोड़ा सा विचार कर लेना चाहिए, बजाय उनको देखकर सुनकर उसको एज it is यूं का यूं मान लेना चाहिए। तो उसके बाद हम बात करेंगे Sattabazar की। Sattabazar जो है वो पिछली दफ़ा जो जब हमने आप लोगों के सामने जो Sattabazar के जो पिछली दफ़ा के जो फिगर्स थे वो साझा करे, तो अब की बार जो हो बड़ा उलटफेर है, और अब की बार जो उलटफेर है वो कहीं ना कहीं छः भाजपा को सीट दिखा रहा है और चार जो सीट है वो कांग्रेस को दिखाई जा रही है। चार आखिर वो कौन सी सीटें हैं और छः आखिर वो कौन सी सीटें हैं, मैं उनकी चर्चा करूंगा। मगर जैसा मैंने बताया कि पिछली दफ़ा जो Sattabazar था वो आठ सीटें जो भाजपा है उसको दे रहा था और दो सीटें जो है वो कांग्रेस को दी जा रही थी। मगर अब की बार जो है वो दो सीटें और भाजपा यहाँ घटी है और जो कांग्रेस है वो दो सीटें और यहाँ पर बढ़ी है। जिस तरीके से जो हमने पिछली दफ़ा भी आप लोगों को बताया था कि जिस तरीके से जो ग्राउंड रिपोर्ट है वो कहीं ना कहीं, चाहे जो नेशनल मीडिया की रिपोर्ट है उससे अलग है, Sattabazar की रिपोर्ट से भी कहीं ना कहीं ग्राउंड रिपोर्ट जो वो अलग है। ग्राउंड रिपोर्ट की बात करें तो ग्राउंड रिपोर्ट जो है वो हरियाणा में पाँच पाँच पर है, पाँच कांग्रेस और पाँच बीजेपी। मगर Sattabazar जो है वो ग्राउंड रिपोर्ट के कहीं ना कहीं आज नज़दीक आकर खड़ा हुआ है, जो छः भारतीय जनता पार्टी की सीट दिखा रहा है और चार जो है वो कांग्रेस की सीट दिखा रहा है। और ए, मैंने बहुत सारी अपनी जो वीडियोस हैं उसमें आप लोगों को बताया भी है कि जो कांग्रेस का ग्राफ है वो बढ़ रहा है और जो बीजेपी उसका ग्राफ डाउन हो रहा है। मैंने मैं एक बार फिर आप लोगों के सामने वो आंकड़े दोहरा देता हूं, आप लोगों को समझने में बड़ी आसानी होगी कि पिछली दफ़ा जो लोकसभा चुनाव थे उसके अंदर जो भाजपा को वोट मिला वो साढ़े अट्ठावन परसेंट के आसपास मिला था, अट्ठावन पॉइंट इक्कीस परसेंट। और उसके जो चार महीने बाद, साढ़े चार या पाँच महीने बाद चुनाव हुए थे विधानसभा के हरियाणा के अंदर, तो उसके अंदर जो वोट भाजपा को मिला था वो thirty six point forty nine percent vote मिला था, यानी कि साढ़े छत्तीस परसेंट वोट मिला था। अब साढ़े अट्ठावन लगभग और साढ़े छत्तीस परसेंट वोट, उसमें जो डिफरेंस आ जाता है वो बाईस परसेंट का डिफरेंस आ जाता है। ये जो बाईस परसेंट वोट था ये आखिर किसका था? ये जो वोट था, अगर ये वोट भाजपा का होता तो भाजपा को लोकसभा में मिला तो विधानसभा में भी मिलना चाहिए था, मगर विधानसभा में वो वोट भाजपा को नहीं मिला, तो वो वोट था जो वो वोट नरेंद्र मोदी के नाम का था, वो नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता का था। तो क्या अब 2024 में, 19 से लेकर 2024 में भी जो नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता है वो क्या 22 परसेंट ही है, या उसमें डेंट हुआ है, या वो कितनी कम हुई है, कितनी ज़्यादा हुई है? तो जब हमने इस पे सर्वे किया, हमारी कंपनी ने इस पे सर्वे किया, तो जो रिपोर्ट है नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता की हरियाणा में, उसमें कहीं ना कहीं 50 से 60 फीसदी तक की उसमें गिरावट देखी गई। 50 से 60 परसेंट वो जो 22 परसेंट जो वोट था नरेंद्र मोदी का, उसमें कहीं ना कहीं गिरावट आई है, कमी आई है। और जो कांग्रेस की अगर बात करें तो कांग्रेस का जो वोट पिछली दफ़ा लोकसभा में आया तो उनको साढ़े अट्ठाईस परसेंट के करीब उनको वोट आया था, और विधानसभा के जब चुनाव हुए तो अट्ठाईस पॉइंट आठ परसेंट वोट उनको मिला था। तो जो लोकसभा और विधानसभा का जो कांग्रेस का डिफरेंस था वो नाममात्र का डिफरेंस था, उसमें बहुत कम जो वोट था वो कम हुआ था कांग्रेस का, जितना भाजपा का 22 परसेंट कम हुआ, मगर कांग्रेस का एक एक परसेंट वोट भी कम नहीं हुआ, कुछ परसेंट पॉइंट परसेंट वोट कम हुआ, ज़्यादा वोट कम नहीं हुआ। तो जो भाजपा का जो वोट था वो 22 परसेंट कम हुआ, कांग्रेस का जो वोट था वो बिल्कुल कम नहीं हुआ, जेन्युइन वोट वहाँ की वहाँ रहा। तो जो अब की बार जो नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता है जो 50 या 60 परसेंट तक हरियाणा में कम हुई है पर्सनल तौर पे, वो जो वोट है, वो जो 22 परसेंट।
उसका जो है 11 परसेंट लगभग ten point eighty six percent ये जो वोट है, ये वोट अब की बार कांग्रेस को शिफ्ट हो रहा है। और अगर ये वोट कांग्रेस को शिफ्ट हो जाता है तो कांग्रेस का अच्छा खासा जिस तरीके की ग्राउंड रिपोर्ट है और सट्टा बाजार की रिपोर्ट भी आ रही है, वो जो कांग्रेस है वो मजबूत स्थिति में आ जाती है। और जो कांग्रेस का वोट परसेंटेज है वो कहीं ना कहीं चालीस परसेंट से ऊपर हो जाता है, साढ़े चालीस परसेंट के आसपास हो जाता है। और जो बीजेपी है उसका अगर ग्यारह परसेंट उसमें से घटा दिया जाता है तो वो जो वोट है अट्ठावन परसेंट में से, तो वो जो वोट है वो साढ़े सैंतालीस परसेंट के आसपास, forty seven point something near by thirty five या थर्टी सेवन के आसपास उतना वोट रह जाता है। जो डिफरेंस भाजपा और कांग्रेस में पिछले लोकसभा चुनाव में हरियाणा में था लगभग तीस परसेंट, वो डिफरेंस जो है अब की बार केवल छः या सात परसेंट बच गया है, जबकि चुनाव में अभी वक्त है और कांग्रेस के कैंडिडेट तक डिसाइड नहीं हुए हैं। अब ये जो डिफरेंस है ये कितना और कम होगा, कांग्रेस का ग्राफ और तेजी से ऊपर जाएगा या जो बीजेपी का जो ग्राफ है वो मेंटेन रहेगा, वो देखने वाली बात होगी इन फ्यूचर क्या होता है, भविष्य में क्या नहीं होता। मगर जो आज की स्थिति है वो मैं आपको बता रहा हूं। अब बात करते हैं सट्टा बाजार में किस किस सीट को कांग्रेस को दिखाया जा रहा है छः चार को लेकर और किस सीट को भाजपा को दिखाया जा रहा है। तो मैं सबसे पहले कांग्रेस की बात कर लूँ। रोहतक जो सीट है उसको सट्टा बाजार क्लियर कांग्रेस के पक्ष में दिखा रहा है। हालांकि मैं फिर दोहरा दूं जी, जो पिछले एनालाइज जो हमने किया था रोहतक लोकसभा को लेकर, सट्टा बाजार को लेकर, तो बहुत सारे लोगों ने कहा था कि अभी तक कैंडिडेट नहीं आए हैं तो कैसे असेसमेंट ऐसे हो जाती है। तो जो सट्टा बाजार है वो Satta जो है वो कांग्रेस या भाजपा पर भी लगा लेता है, जो कैंडिडेट आते हैं उन पर भी लगा लेता है, और जो Satta जो होता है वो, वो लोग बारिश कब होगी, कितनी होगी, उस पर भी Satta लगा लेते हैं। बारिश का जो छत का पाइप होता है उससे बारिश का जो पानी है वो कितनी आगे गिरेगा, लेफ्ट गिरेगा, राइट गिरे, गिरेगा, उस पर भी Satta लगा लेते हैं। तो कैंडिडेट आए नहीं आए इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता जो Satta लगाने वाले लोग होते हैं। और जो Satta लगाने वाले लोग होते हैं, कई बार देखा है कि जो उनकी, उनके जो आंकड़े होते हैं या जो उनकी प्रेडिक्शन होती है वो जो नतीजे होते हैं उनके बहुत नज़दीक मिलती है। इस बात का मतलब मैं एक बात और इसमें जोड़ना चाहूँगा कि इस बात का ये मतलब ना माना जाए कि मैं किसी को Satta खेलने के लिए उकसा रहा हूं। हालांकि मैंने पिछली दफ़ा भी कहा था कि Satta खेलना खिलाना वो गैरकानूनी है, मगर जो सट्टे की जानकारी है वो शेयर करना, साझा करना वो गैरकानूनी नहीं है। खैर, पहले जो रोहतक की बात करी, रोहतक जो है वो कांग्रेस के पक्ष में सट्टा बाजार उसको उस सीट को दिखा रहा है। उसके बाद बात कर लेते हैं हिसार की। हिसार लोकसभा के अंदर ये जो सारी लोकसभा है, मैंने पिछली दफ़ा इनके जो टोटल वोटर्स हैं और जो कास्ट वाइज वोट परसेंटेज है वो मैंने पिछली वीडियो के अंदर साझा की थी, आप लोगों के सामने बताई थी। मैं मेन मेन जो बात है वो मैं आपको बताऊंगा। बात कर लेते हैं हिसार लोकसभा की। हिसार लोकसभा के अंदर जो अब की बार है, पिछली बार जो सट्टा बाजार था वो हिसार लोकसभा को हिसार लोकसभा को भाजपा के पक्ष में उसके नतीजे दिखा रहा था, मगर जो अब की बार है, जो आज की लेटेस्ट रिपोर्ट है उसके अंदर जो है वो भाजपा को नहीं बल्कि कांग्रेस को वहां पर जीता हुआ दिखाया जा रहा है सट्टे बाजार की ओर से।
हिसार के अंदर। और उसके बाद जो बात होती है सिरसा, सिरसा सीट को भी क्लियर कांग्रेस के पक्ष में जीता हुआ दिखाया जा रहा है सट्टे बाजार में। और उसके बाद जो चौथी लोकसभा है जो कांग्रेस के लिए जीत की दिखाई जा रही है, जीत के तौर पे दिखाई जा रही है, वो सोनीपत लोकसभा है। सोनीपत लोकसभा के अंदर भी जो है वो भाजपा को कमजोर वहां पर माना जा रहा है सट्टे बाजार में, कांग्रेस को वहां से मजबूत स्थिति में दिखाया जा रहा है, माने जीता हुआ दिखाया जा रहा है। उसके बाद जो छह सीटें बताई गई हैं वो जो बाकी छह सीटें बच जाती हैं, चाहे वो गुड़गांव की हो, चाहे वो फरीदाबाद की हो, चाहे वो अम्बाड़ा की हो या फिर करनाल की हो, कुरुक्षेत्र की हो, इन सीटों को कहीं ना कहीं जो सट्टा बाजार है वो भाजपा के पक्ष में दिखा रहा है। और जो भिवानी की सीट है उस पर अगर कांग्रेस का जब जो कैंडिडेट आएगा उसके बाद वहां पर क्या स्थिति होगी। हालांकि जो भिवानी की सीट है उसको भी कहीं ना कहीं जो मुकाबला है वहां पर, जो टफ मुकाबला है, नेट टू नेट फाइट है, उसके अंदर दिखाया जा रहा है। मगर जो सट्टा बाजार है वो भिवानी की सीट को भाजपा को आज के दिन जीता हुआ दिखा रहा है। मगर जैसा मैंने कहा कि जो कांग्रेस का जो ग्राफ है वो अप हो रहा है और जो भाजपा का जो ग्राफ है वो डाउनफॉल की तरफ चल रहा है। अब ये गिरावट कहाँ पर आकर रुकती है, इसमें बढ़ोतरी होती है जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आता है या ये नीचे आता है, और कांग्रेस अप कहाँ तक होती है और डाउन कहाँ तक होती है, ये देखने वाली देखने वाली बात होगी। जो आज के आंकड़े थे, जो आज की रिपोर्ट थी, चाहे वो सर्वे की रिपोर्ट हो, चाहे लोकल जो ग्राउंड रिपोर्ट, लोकल रिपोर्ट हो, या फिर सट्टा बाजार की हो, या फिर नेशनल मीडिया की हो, मैं आपको बता चुका हूं। कल के आंकड़े क्या होंगे, क्योंकि आंकड़े चुनाव में बदलते रहते हैं, हर रोज बदलते हैं। कल के आंकड़े क्या होंगे वो अलग बात होगी। जो आज के आंकड़े हैं वो मैं आपको बता चुका हूं कि छः और चार, छः जो सीट है वो भाजपा के भाजपा को सट्टा बाजार दिखा रहा है और जो चार सीटें हैं वो कांग्रेस को दिखाई जा रही हैं। और अगर कहीं ना कहीं जो लोकल लेवल पर बात करें, जो लोकल रिपोर्ट या ग्राउंड रिपोर्ट की बात करें, तो उसमें कहीं ना कहीं पाँच पाँच का जो अनुपात है वो दिखाया जा रहा है, रेशियो जो है वो पाँच पाँच का दिखाया जा रहा है, पाँच कांग्रेस और पाँच बीजेपी हरियाणा के अंदर। आज के लिए बस इतना ही, फिर किसी लेटेस्ट किसी बड़ी अपडेट के साथ फिर हाजिर होऊंगा। तब तब तक के लिए नमस्कार।